नमस्कार, Ekmat Post में आपका स्वागत है। मैं हूं सर्वेश कुकरा। Haryana का मूर्ति कांड बहुत बड़े कांडों में से एक कांड है, लेकिन इसके परतें अभी भी खुलनी बाकी हैं। आरोप पुलिस पर हैं। पुलिस ने भले ही ये जो बुजुर्ग महिला देख रहे हैं, इनके बेटे बबलू को गिरफ्तार कर लिया हो, मुकदमा दर्ज कर लिया हो, लेकिन मुकदमा पुलिस वालों पर भी दर्ज है, CIA 2 Hansi पर भी दर्ज है और वो भी कई संगीन धाराओं पर। लेकिन उनको फिलहाल गिरफ्तार नहीं किया गया क्योंकि पुलिस है, पुलिस ही जांच कर रही है, पुलिस के खिलाफ ही जांच कर रही है। इतना ज़रूर हुआ है, ADGP ShriKant Jadhav के हस्तक्षेप के बाद में कम से कम मुकदमा जरूर दर्ज हुआ उस पुलिस के खिलाफ जिस पुलिस पर पहले भी गंभीर आरोप लगते रहे हैं। Hansi पुलिस काफ़ी लंबे समय से इन्हीं सुर्खियों में है, इन्हीं आरोपों के चलते सुर्खियों में है कि पुलिस कर क्या रही है। भरोसा उठ चुका है पुलिस से, लेकिन उसी भरोसे को बचाने के लिए या अपने मुलाजिमों को बचाने के लिए क्या वाकई पुलिस ने इनके बेटे को गिरफ्तार किया है या इनका बेटा कसूरवार है, ये जांच में सामने आएगा। लेकिन इनसे बात करेंगे, मनोज राठी भी यहाँ पर हैं और थोड़ी देर बाद ही मनोज राठी ADGP ShriKant Jadhav को पेन ड्राइव सौंपेंगे, जिसमें वो Audio रिकॉर्डिंग भी है जो इनके बेटे बबलू की और उस सुनार जिसकी शिकायत पर बबलू के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ उसके बीच में बातचीत की जो Audio Tape है वो उसमें है। और जो सैंपल लिया गया था मूर्ति को काट के, पहले मनोज राठी से पूछ लूँ, ये जो Audio आई है क्या इस तरह की कुछ और Audio भी है? एक Audio ने आपकी ने पूरा तूफान मचा रखा है जो इनके बेटे और उस सुनार के बीच में जो बातचीत है, जिनके ये कहा गया कि पुलिस ने उस सुनार के कहने पे मूर्ति को गलवा दिया। ये भी सवाल उठा था कि क्या वो सुनार पुलिस को डिक्टेट करेगा, क्या वो सुनार बताएगा पुलिस को इस मूर्ति का क्या करना चाहिए, माल खाने में जमा करानी चाहिए या उसको गलवा के जो भी कर देना चाहिए, ये वो सुनार तय करेगा। ये Audio उसी में है। और दूसरा सवाल मेरा ये था कि क्या ऐसी ऐसी Audio और भी हो सकती हैं?
बहुत कुछ जुगाड़ और भी है। मैंने पहले बताई थी कि मैं वीडियो भी लेके आऊँगा, सामने Audio भी लेके आऊँगा, दोनों चीज़ लेके आया हूँ। इस Audio से बिल्कुल साफ क्लियर हुआ है कि ये टटलू गैंग नहीं है, इसका लड़का टटलू गैंग नहीं चला रहा है। इसका लड़का की और विवेक जो पाटिल है महाराष्ट्र का, वो, वो क्या ज्वेलर्स नहीं है, वो भट्टी लगा रखी है उसने सोना गलाने की, सोना गलाने का काम वो करता है Hisar में, उसकी बातचीत है। इस बातचीत से बिल्कुल क्लियर हो गया है कि इन लोगों ने पहले सोने की मूर्ति थी, सोने का सैंपल बैठ के काटा, काटने के बाद वो चेक करा तो सोना लिख रहा है 79%। ये कहने लग रहा है इस वीडियो में। और ये वीडियो Audio आज की नहीं है, जब 13 जनवरी की है, जब इनको पकड़ा CIA ने और CIA से इस बंदे ने छुटवाया, 50,000 तो उसी टाइम नकद दिए, 14 लाख रुपए बाद में दिए और 36 लाख रुपए और देने की बात उसने कही थी। इस वीडियो में सारी बातें कह रखी है।
जिस दिन पुलिस के सामने पेश किया सुनार ने, उसने कहा कि मैंने कहा तो था लेकिन झूठ बोला था, उसने ये कहा।
ऐसे कैसे बोल देगा झूठ, क्यों बोल लेगा? एक बात बताओ, उसने तो एक मिनट लगी जी मैंने झूठ बोला था, जबकि सच्चाई इसके विपरीत है। मैं आपने एक बात बताना चाहूँ बिल्कुल क्लियर, 100% मूर्ति जो है ये बेच के खा गए हैं।
मूर्ति को गला के इन लोगों ने सोना निकाला, सोने को बेच के खा गए CIA वाले, और इसमें Hansi की SP की भूमिका भी शक के दायरे में है।
वो तो राठी जी जांच के बाद पता लगेगी, अभी तो आप आरोप लगा रहे हो, अभी तो कोई आरोप का रिजल्ट तो आया नहीं है।
मैं बताने लग रहा हूं ना, आरोप नहीं है, आरोप नहीं है श्रीमान जी। जो बिस्किट यहाँ पड़े हैं वो फर्नेस फैक्ट्री से लाके रखे हैं, जब रोला माचा तो बिस्किट लेके आए हैं ये लोग। एक बात बताओ, अच्छी बात करो, सुनार के पास इस ऐसी भट्टी नहीं होती जिसमें कोई धातु की मूर्ति गलाई जा सके।
कौन सी फैक्ट्री से, कोई एड्रेस बताओ उसका।
आपको बता दूं रिकॉर्ड के लिए यह बातें, बहुत हाई टेम्परेचर के अंदर धातु की मूर्ति को गलाया जाता है, या जो मूर्ति जो गलाई है या सोने की मूर्ति है, वो उनके पास सिर्फ सोने की मूर्ति, सोने को गलाने की भट्टी होती है, धातु की मूर्ति को नहीं गला सकते। वो तो किसी फैक्ट्री वगैरह हाई टेम्परेचर की भट्टी में गला के गलाई जावा। इसलिए मैं साफ कहूँ कि ये जो बिस्किट हैं ये किसी फर्निश फैक्ट्री से लेके आए हैं। सच्चाई तो ये है कि सोना की मूर्ति को बेच के खा गए सौ प्रतिशत। अगर एसआईटी सही जांच करेगी तो इस वीडियो से साबित हुआ है, Audio साबित हुआ है। जब Audio के अंदर विवेक साफ कहने लग रहा है कि मेरी बात होगी है, मैं आपको दो तीन दिन में बुला लूंगा, आधा सोना हमने CIA को देना पड़ेगा, आधा आपा रख लेंगे। इस बंदे ने चेक करी है पहले, और चेक कब करा है मूर्ति का सैंपल काट के? कम से कम भी एक हफ्ता पहले। ये Audio आने से एक हफ्ता पहले, CIA के पकड़ने से एक हफ्ता पहले उसने चेक करा है। ये बिल्कुल क्लियर है, वो मिले हुए हैं विवेक और वो। एक बात बताओ, मूर्ति गलाने वाला दोषी नहीं है, उसको तो मुदई बना दिया और इसको मुलजिम बना लिया। अगर उसको मुलजिम बनाते तो जनता के सामने लेता वो।
नहीं, ये तो हम कह ही रहे हैं, ये तो ये तो हम कह ही रहे हैं कि फरियादी को हवालाती बना दिया, जो फरियाद करके पहुंचा था, फरियाद लेके पहुंचा था ADGP के पास, उस फरियादी को, उसी फरियादी को हवालाती है, आज वो पुलिस की कस्टडी में है।
खुद SP क्लियर नहीं कर पाई। एक बात बताओ, कभी भी हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है पुलिस की, कोई मुलजिम होता है उसको नकाब पर आके सामने बिठा के फिर वीडियो बनाते हैं ना। यहाँ इसके उल्टा हुआ, यहाँ तो मुलजिम को बराबर में कुर्सी पे बिठा के SP साहब कभी तो कहो मुलजिम है, कभी कहो बेचारा है, कभी बबलू जी है। क्या मतलब है इस बात का? एक आईपीएस से पढ़ा लिखा अफसर है, बौखला रहा है, नहीं नहीं बौखला रहा, बौखला रहा है।
चलो वो जो अपनी, वो अपनी बात रखना चाह रही थी, वो अपनी बात कहना चाह रही थी, लेकिन अब सवाल ये है सर, ये जो आपने तैयार की है, ये जो पेन ड्राइव है, ये इसमें क्या दरखास्त में क्या लिखा, लब्बो लबाब क्या है?
ये दरखास्त है, इस दरखास्त के अंदर हमने ये सारी बातें लिखी हैं भाई ये जो मुकदमा बबलू के ऊपर दर्ज हुआ है ये झूठा है और इसको खारिज किया जाए। इसको खारिज करने के हम एडीजी को दरखास्त देने लग रहे हैं। जब कोई टटलू गैंग पर साबित नहीं है और ये साबित हम करने लग रहे हैं कि टटलू गैंग नहीं है, खेत में मूर्ति मिली, यहाँ चेक कराने के लिए आ गया, बेचने के लिए आ गया, ये तो अनपढ़ था और पुलिस वाले पढ़े लिखे होके बेच गए। ये, ये कमाल की बात तो यही है।
कमाल की बात तो सही कह रहे हो, कमाल की बात तो ये है कि पुलिस ने ये कहा कि उन्होंने पुलिस का टटलू बनाया, लेकिन लोग कमेंट करके ये भी कह रहे हैं कि किसने किसका बनाया पता नहीं, लेकिन पुलिस जरूर किसी न किसी का टटलू बना रही है। क्या वाकई बबलू कसूरवार है? क्या बबलू टटलू गैंग का हिस्सेदार है या उनका एक सदस्य है? ये जांच के बाद भी सामने आएगा, लेकिन अभी तक लोग कम से कम जो हैं बबलू के फेवर में कमेंट्स कर रहे हैं, पूछ रहे हैं, उसके प्रति सिंपैथी जता रहे हैं। हालांकि बबलू इस वक्त पुलिस के रिमांड पर है, लेकिन जल्दी ही जांच में सब कुछ साफ होने की उम्मीद कम से कम आज के दिन जरूर बनी हुई, जब तक कि ADGP ShriKant Jadhav Hisar में हैं। वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें और आप देखते रहें Ekmat Post.